Hello everyone, I am Nehal from WsCube Tech और आज के इस वीडियो में हम Python Program लिखने वाले हैं और Python Program का जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है वो आप अपने इस कंप्यूटर स्क्रीन पे यहाँ देख सकते हैं। तो हमें क्या करना है, हमें कॉन्कैटिनेट करना है ये जो दो लिस्ट आप यहाँ देख रहे हैं, मगर उसकी जो कंडीशन है वो क्या है, Index Wise हमें करना है। ठीक है, तो जैसे कि आप जानते हैं कि जो लिस्ट है उसको डिक्लेयर करने के लिए हम स्क्वायर ब्रैकेट का यूज़ करते हैं और जो लिस्ट जो हमारा जो डेटा टाइप होता है ये एक ऑर्डर्ड लिस्ट होती है, मतलब इसमें जो एलिमेंट स्टोर किए जाते हैं ये कोई एक स्पेसिफिक ऑर्डरिंग में होती है, इसका ऑर्डर होता है। तो जैसे आप यहाँ देख रहे हो, जैसे ये फर्स्ट एलिमेंट है तो ये जीरो इंडेक्स पे स्टोर होगा, ये सी यू जो है ये वन इंडेक्स पे स्टोर होगा एंड लाइकवाइज दूसरों के साथ भी यही अप्लाई होता है। तो सिमिलरली हमें क्या करना है, जैसे Index Wise जैसे मैं बोलूँ तो ये डब्ल्यू और एस इस तरीके से जीरो जीरो इंडेक्स को हमें मर्ज करना है, कॉन्कैटिनेट करना है, फिर सी यू बी ई इसको हमें कॉन्कैटिनेट करना है, मतलब Index Wise हमें करना है। तो वो हम कैसे अचीव करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको क्या करते हैं, इसको हम अनकमेंट करते हैं, ठीक है। और इसके लिए हम क्या यूज करेंगे ना, हम लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन का यूज करेंगे। तो देखिए लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन का जो सिंटैक्स होता है वो क्या होता है, हमें इस, इस तरीके से स्क्वायर ब्रैकेट लिखना पड़ता है और हम हमारा सिंटैक्स ये बोलता है कि एक्सप्रेशन फॉर कोई भी वेरिएबल, ओके, तो जैसे हमने ले लिया फॉर आइटम और इन इटरेबल, ठीक है। ये जो होता है ये हमारा क्या होता है, ये हमारा लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन का हमारा सिंटैक्स होता है, ठीक है, ठीक है, लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन का ये हमारा सिंटैक्स होता है। तो हम इसकी मदद से हम ये इस प्रॉब्लम स्टेटमेंट का हम गोल अचीव करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम वो ये स्क्वायर ब्रैकेट दे देते हैं और अब देखिए एक्सप्रेशन, तो एक्सप्रेशन जैसे क्या है, मैं सिंपली लिखूंगी यहाँ पर प्रिंट, और मुझे प्रिंट क्या करना है, मुझे प्रिंट करना है कि आई प्लस जे, ठीक है। और मैं यहाँ पर क्या लिखूंगी, फॉर जो आई कॉमा जे है, मतलब ये मैंने एक टाइप का आप ये समझ लीजिए जो हम जो भी एक वेरिएबल लेते हैं, ठीक है ना, मैंने एक वेरिएबल यहाँ पर ले लिया है। तो मैं यहाँ पर सिंपली क्या कर रही हूँ कि फॉर आई इन जे, और मुझे क्या लिखना है इन इटरेबल, ठीक है। तो इटरेबल कौन से है मेरे, लिस्ट वन और लिस्ट टू है। अब इन दोनों को मुझे लिखना हो तो मुझे इसके लिए जिप यूज करना पड़ता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख दूंगी वेरिएबल नेम, जिसके अंदर मेरी जो लिस्ट है, तो मैं यहाँ पर अपने वेरिएबल नेम्स पास करने वाली हूँ, लिस्ट वन लिख दिया और लिस्ट टू लिख दिया, ठीक है। अब देखिए मैं इसको रन करती हूँ, तो देखिए मैंने रन किया तो कैसा आउटपुट आया है, कुछ इस मैनर में आया है, ठीक है। मतलब W S C U B E T E C H, मतलब हमने हमारा गोल तो अचीव कर ही लिया है, हमने Concatenate Index Wise कर लिया है with the help of the list comprehension, और जो मैंने आपको यहाँ पर इस तरीके का ये सिंटैक्स बनाया है, बताया है, ठीक है। अब हमारा क्या गोल है कि हमें एक ही लाइन में इसको लाना है। तो देखिए हम हम इसके लिए ये कर सकते हैं कि यहाँ पर प्रिंट के यहाँ पर बाय डिफॉल्ट क्या होता है, यहाँ पर Python क्या दे रहा है, स्लैश एन दे रहा है, मतलब न्यू लाइन पे जा रहा है वो। तो हम यहाँ पर उसको एंड वेरिएबल की मदद से इस तरीके से हम ये बता सकते हैं कि हमें नेक्स्ट लाइन पे नहीं जाना है, हमें उसी लाइन में कंटिन्यू करना है। और मैं अगर इसको रन करती हूँ इस बार तो आप देखेंगे हमारा इसी मैनर में हमारा आउटपुट आ गया है। तो देखिए इस तरीके से हम ये कर सकते हैं। सिमिलरली हमारे पास दूसरा भी एक वे है कि अगर सपोज आपको ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है तो आप सिंपली क्या कर सकते हो, आप फॉर लूप का यूज़ करिए। जैसे हमने कोई भी एक वेरिएबल ले लीजिए फॉर आई जे और इन जिप लगाइए, ठीक है, और अपने जो भी लिस्ट है वो यहाँ पर पास कर दीजिए वेरिएबल्स। मैंने लिस्ट वन पास कर दिया और मैंने अपना पास कर दिया लिस्ट टू, और यहाँ पर इस तरीके से आप क्या करिए, आप यहाँ पर प्रिंट करिए आई प्लस जे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कर दीजिए आई प्लस जे और मैं इसको रन कर रही हूँ तो ये भी आपको वही वैसे ही आउटपुट देगा इस इस मैनर में। और सिमिलरली आप एंड यहाँ पर वेरिएबल लगा के आप Python को ये बता दीजिए कि भाई मुझे नेक्स्ट लाइन पे नहीं जाना है, मुझे उसी लाइन में फर्स्ट एक ही लाइन में मुझे अपना डेटा को प्रिंट करना है। तो देखिए इस मैनर में आपका ये अचीव, आपने ये आउटपुट ला दिया, ठीक है। तो मैं आशा करती हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा। तो मैं एक बार फिर से रिकैप कर दूँ कि देखिए हमारा गोल क्या था, Index Wise किस तरीके से हम दो लिस्ट को कॉन्कैटिनेट करेंगे। तो हमने मैंने आपको ये बताया कि लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन की मदद से आप ये गोल अचीव कर सकते हैं, उसका ये सिंटैक्स है, ठीक है। जो भी एक्सप्रेशन है फॉर कोई भी वेरिएबल, ठीक है, और इन इटरेबल, इटरेबल मीन्स क्या होता है, जो भी आपकी जो लिस्ट है उसका वेरिएबल। तो मैंने वही यहाँ पर लिखा था कि यहाँ पर स्क्वायर ब्रैकेट्स देंगे आप, यहाँ पर ये एक्सप्रेशन है मेरा कि मुझे क्या करना है, प्रिंट आई प्लस जे करना है मुझे, ठीक है। और ये एंड आपको पता है मैंने क्यों किया है, ताकि वो नेक्स्ट लाइन पे नहीं जाए, वो उसी लाइन में आ जाए, ठीक है। और यहाँ पर मैंने फॉर लूप लगाया फॉर कोई भी वेरिएबल, और जो मैं वेरिएबल्स यहाँ पास कर रही हूँ वही मुझे यहाँ देना है, ठीक है, ये पॉइंट का ध्यान रखिएगा। और मुझे ये लिस्ट वन और लिस्ट टू दोनों है, तो इसके लिए मुझे जिप का यूज करना पड़ता है। और इस तरीके से मैंने अपना गोल अचीव कर लिया था। और यही मैंने आपको यहाँ पर ब्रेक डाउन करके स्टेप्स को बता दिया कि किस तरीके से हो रहा है। अगर ये आपको कॉम्प्लिकेट, ये वही चीज लिखी है मगर ये कैसा है, ये एक सिंगल लाइन में हो जाता है, इसलिए इसको लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन बोलते हैं कि ये एक सिंगल लाइन में आप इस तरीके से एग्जीक्यूट कर सकते हो अपना कमांड। वेरेज यहाँ पर क्या हो रही है, आपकी दो लाइन आपकी अंगेज हो रही है। तो मैं आशा करती हूँ आपको ये कोड समझ में आ गया होगा। तो यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगले वीडियो में मिलते हैं फिर।